हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मोहित और स्वागत है आपका essentials of medical science में। हमारा टॉपिक चल रहा था breast और हमने पिछली वीडियो में कवर किया था situation of the breast, extent of the breast and structure of the breast में स्किन वाला पार्ट हमने कवर किया था। उसके अलावा हमने डीप रिलेशंस भी देखे थे breast के। तो स्किन वाले पार्ट तक हमने लास्ट वीडियो में कवर किया था। तो अगर किसी ने वो वीडियो नहीं देखी तो पहले जाके वो वीडियो देख लो, आई बटन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। अब हम बात करेंगे parenchyma की, ठीक है। अब बात करेंगे parenchyma की और फिर बात करेंगे stroma की। तो स्किन तो था आउटर वाला पार्ट, उसमें हमने निप्पल पढ़ लिया था, एरियोला पढ़ लिया था, दो चीज़ें पढ़ी थी मेन। अब parenchyma, स्किन को हटा दो, नीचे वाला पार्ट क्या होगा, parenchyma हमें मिलेगा। तो parenchyma में क्या क्या चीज़ें आती हैं वो हम अभी देखते हैं। तो parenchyma क्या है, एक कंपाउंड ट्यूबुलो एल्वियोलर ग्लैंड। अब जो mammary gland है, मतलब breast है, वो क्या है, एक ग्लैंड ही तो है ना, mammary gland. तो कंपाउंड ट्यूबुलो एल्वियोलर ग्लैंड होता है, कंपाउंड ट्यूबुलो एल्वियोलर ग्लैंड। ये पढ़ा भी होगा इलेवंथ में हमने, टिश्यू वाला जो चैप्टर था उसमें ये सब चीज़ें हमने पढ़ी हुई हैं। तो कंपाउंड ट्यूबुलो एल्वियोलर ग्लैंड का क्या मतलब हुआ है, ट्यूबुलो और एल्वियोलो, इस तरह से बहुत सारी ट्यूबुलर भी बन, ट्यूबुलर Structure भी बनता है और ये सैक्स भी बनते हैं जिनको एल्वियोलर बोलते हैं स्ट्रक्चर्स। तो इस तरह से ये Structure बनता है breast के अंदर, इसलिए इस जो ग्लैंड है उसको क्या बोलते हैं, कंपाउंड ट्यूबुलो एल्वियोलर ग्लैंड। क्या सिक्रीट करता है breast, मिल्क, मिल्क सिक्रीट होता है। उसके अलावा बात करें तो अब हम एक एक करके सारी चीज़ पढ़ेंगे। तो ग्लैंड में क्या चीज़ है, ग्लैंड में प्रेजेंट होती है फिफ्टीन टू ट्वेंटी लोब। सबसे पीछे से स्टार्ट करेंगे, सबसे मेन होती है जो हमारा mammary gland है उसमें सबसे मेन चीज़ क्या है, लोब्स। तो कितनी कितनी लोब्स होती हैं breast में, फिफ्टीन टू ट्वेंटी लोब्स होती हैं। अब हर एक लोब के अंदर घुसे तो each lobe is a cluster of alveoli, each lobe is a cluster of alveoli, बहुत सारी एल्वियोलाई का क्लस्टर होता है lobe, and drained by a lactiferous duct. और ये एल्वियोलाई किस में ड्रेन कर रही है, लैक्टिफेरस डक्ट में ड्रेन कर रही है। लैक्टिफेरस डक्ट्स क्या करती हैं, लैक्टिफेरस डक्ट्स कन्वर्ज करती हैं टुवर्ड्स द निप्पल की तरफ कन्वर्ज करती हैं सारी, और निप्पल में जाके ओपन हो जाती हैं, ठीक है। और near its termination each duct has a dilation, जिसको हम क्या बोलते हैं, लैक्टिफेरस साइनस। तो ये सब क्या मैंने बोला, इसको हम अब डायग्राम से देखते हैं। तो ये वाला डायग्राम हमने लास्ट वीडियो में भी देखा था, तो थोड़ा सा ध्यान से समझना है इसको। ये breast है, साइड व्यू देख रहे हैं। तो breast में मैंने क्या बोला, लोब्स होती हैं, ये तीन लोब्स आपको दिखाई दे रहे हैं, ये पिंक कलर में तीन लोब्स, ये लोब्स हैं। टोटल कितनी होती हैं, फिफ्टीन टू ट्वेंटी लोब्स होती हैं ईच breast में, यानी कि ईच mammary gland में। अगर आप लोब्स के अंदर देखोगे, अब ये लोब थी, इसके अंदर घुसेंगे तो लोब के अंदर बहुत सारी एल्वियोलाई होती हैं। ये एल्वियोलाई ये सारी की सारी क्या है, ये एल्वियोलाई, ये पतली पतली क्या है, एल्वियोलाई, या फिर एसिनाई भी बोलते हैं इसको, एल्वियोलाई या फिर एसिनाई बोलते हैं। तो मैंने बोला था ना, lobes, each lobe is a cluster of alveoli. और ये एल्वियोलाई आगे जाके कहीं ना कोई एक ट्यूब में खुल रही है, एक डक्ट में खुल रही है। तो ये डक्ट जो है, ये जो आगे जाके ओपन हो रही है निप्पल में, ये देखो ये डक्ट है बीच में, ये आगे गई गई, ये आगे जाके ओपन होगी किसके अंदर, निप्पल में। तो इस डक्ट को क्या बोलते हैं, लैक्टिफेरस डक्ट। तो ये जो डक्ट गई है ये वाली अंदर पूरी, इसको क्या बोलते हैं, लैक्टिफेरस डक्ट। और जो लैक्टिफेरस डक्ट है ये क्या करती है, कन्वर्ज करती है टुवर्ड्स द निप्पल, और जस्ट निप्पल में ओपनिंग से पहले यहाँ पे एक, अ, एलिवेशन होता है, देखो ये दिख रहा है, ये वाला एलिवेशन दिख रहा है आपको, ये वाला, ये देखो ये वाला एलिवेशन, इसमें भी है, देखो ये वाला एलिवेशन, ये वाला एलिवेशन, इसको क्या बोलते हैं, लैक्टिफेरस साइनस। और इसी लैक्टिफेरस साइनस में मिल्क जो है वो स्टोर होता है सिक्रीट होने से पहले। तो मिल्क बनता कहाँ पे है, एल्वियोलाई में, उसके बाद लैक्टिफेरस डक्ट्स में जाता है और कुछ समय के लिए स्टोर होता है लैक्टिफेरस साइनस में, और फिर निकल जाता है लैक्टिफेरस डक्ट के थ्रू बाहर निप्पल के अंदर। ठीक है, तो इतना हमने बात कर ली। तो ग्लैंड, मैंने क्या बोला था, gland consist of 15 to 20 lobes, each lobe is a cluster of alveoli and drained by lactiferous duct. Lactiferous duct converge toward the nipple and open on it. Near its termination each duct has a dilatation called as lactiferous sinus. अब अगर बात करें एपिथेलियम की, तो जो एल्वियोलाई हमने पढ़े हैं, हर एक लोब में बहुत सारे एल्वियोलाई है ना, तो एल्वियोलाई का एपिथेलियम कौन सा होता है, क्यूबॉइडल। रेस्टिंग फेज में तो क्यूबॉइडल, मतलब नॉर्मल जो है, नॉर्मल फीमेल में तो क्यूबॉइडल होगा, लेकिन जो फीमेल प्रेग्नेंट है, मतलब जहाँ जिसके अंदर लैक्टेशन चल रहा है, उसके अंदर ये कैसी हो जाती है, कोल्यूमनार, क्योंकि ज़्यादा मिल्क प्रोड्यूस करना है तो ज़्यादा हमें स्पेस चाहिएगा ना, तो ये कोल्यूमनर शेप, मतलब कोल्यूमनर शेप में कन्वर्ट हो जाती हैं। तो एल्वियोलाई जो थी वो जनरली तो क्यूबॉइडल होती हैं रेस्टिंग फेज में और कोल्यूमनर हो जाती हैं लैक्टेशन के टाइम पे। ठीक है, और जो स्मॉलर डक्ट्स हमने पढ़ी हैं, छोटी छोटी जो डक्ट्स हैं एल्वियोलाई की, छोटी छोटी डक्ट्स, उसके अंदर कौन सा होता है, कोल्यूमनर एपिथेलियम। और जो बड़ी डक्ट्स हैं उसमें 2 से 3 लेयर होती हैं सेल्स की, मतलब कि जो स्मॉलर डक्ट्स हैं उसमें तो कोल्यूमनर एपिथेलियम है, और जो बड़ी डक्ट्स हैं उसमें 2 से 3 लेयर हैं इसी एपिथेलियम की। और जो टर्मिनल पार्ट है लैक्टिफेरस डक्ट्स का, वहाँ पे क्या प्रेजेंट होता है, स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस केराटिनाइज्ड एपिथेलियम। ये इंपॉर्टेंट बात है। लैक्टिफेरस डक्ट्स का जो टर्मिनल पार्ट है उसमें क्या कौन सा एपिथेलियम है, स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस केराटिनाइज्ड एपिथेलियम। तो ये आपको याद करना पड़ेगा। मेन जो था पैरेन्काइमा में वो ये वाला पार्ट था, लोब्स, लोब्स के अंदर एल्वियोलाई, एल्वियोलाई ओपन करती है लैक्टिफेरस डक्ट में, और डक्ट के, डक्ट ओपन करती है निपल में, और ओपनिंग से जस्ट पहले एक डायलिटेशन होती है जिसको बोलते हैं लैक्टिफेरस साइनस। ठीक है, और एल्वियोलर एपिथेलियम पहले क्यूबॉइडल होता है रेस्टिंग फेज में, और लैक्टेशन के टाइम पे कोल्यूमनर हो जाता है। तो ये हमने बात कर ली पैरेन्काइमा की। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे स्ट्रोमा, जो लास्ट पार्ट है structure of the breast का। तो structure of breast में सबसे पहले स्किन पढ़ा, फिर पैरेन्काइमा पढ़ा, अब और डीप में जाएंगे breast में तो हम पढ़ेंगे stroma. Stroma क्या होता है? Stroma है supporting framework of the gland. Mammary gland का सपोर्टिंग फ्रेमवर्क है, मतलब सपोर्ट करता है बस। मिल्क प्रोड्यूस करने का काम parenchyma में हो रहा था, स्किन में, अ, सिक्रीशन वगैरह हो रही थी निप्पल से, और जो stroma है वो सपोर्ट करता है mammary gland को। It is partly fibrous and partly fatty. Important point है, stroma पार्टली तो फाइब्रस होता है और पार्टली फैटी होता है, मतलब हाँ, कुछ पार्ट में फैट प्रेजेंट है, कुछ पार्ट जो है फाइब्रस प्रेजेंट है, फाइबर्स प्रेजेंट है उधर। जो फाइब्रस stroma है वो क्या बनाता है, वो सेप्टा बनाता है, जिसको हम बोलते हैं सस्पेंसरी लिगामेंट ऑफ कूपर।
जो फाइब्रस stroma है वो बहुत सारी इस तरह से सेप्टा बनाता है, ठीक है, जिसको बोलते हैं सस्पेंसरी लिगामेंट्स ऑफ कूपर। और यही सस्पेंसरी लिगामेंट ऑफ कूपर जो स्किन है mammary gland की या फिर जो स्किन है breast की उसको, और जो पूरा mammary gland है उसको एंकर करके रखता है पेक्टोरल फेशिया से। मतलब जो स्किन थी और जो बचा हुआ mammary gland है उसको पेक्टोरल फेशिया से चिपका के रखता है, जोड़ के रखता है। कौन? Suspensory ligament of Cooper. Fatty stroma जो था, अब ये तो हमने बात कर ली फाइब्रस stroma की। अब फैटी stroma जो है वो मेन बल्क बनाता है ग्लैंड का। जो मेन जो बल्क बनता है ना ग्लैंड का, वो कौन बनाता है? फैटी stroma, ठीक है। और जो फैट है, फैटी stroma मतलब फैट है, जो फैट होगा वो पूरे breast में डिस्ट्रीब्यूटेड होता है except beneath the nipple and areola. ये बात हमने की थी निप्पल और एरियोला जब मैंने बताया था पिछली वीडियो में, तब भी मैंने बोला था कि निप्पल और एरियोला के नीचे फैट प्रेजेंट नहीं होता। तो फैटी stroma मेन बल्क बनाता है ग्लैंड का और पूरी breast में ये डिस्ट्रीब्यूटेड होता है एक्सेप्ट बिनियथ, मतलब निप्पल और एरियोला के नीचे नहीं होगा, बाकी पूरे, अ, breast में ये फैला हुआ है फैटी stroma. और फाइब्रस stroma क्या बना रहा है? सेप्टा बना रहा है, जिसको बोलते हैं सस्पेंसरी लिगामेंट ऑफ कूपर। अब इसको समझते हैं डायग्राम के थ्रू। अब ये वाला डायग्राम देखो, ये वाला डायग्राम कई बार देख लिया हमने, ये मेन डायग्राम है, ये आपको बना के आना एग्जाम में। ये आपको ग्रीन कलर में क्या दिख रहा है? पेक्टोरल फेशिया, ठीक है। और ये निप्पल था, बाहर की तरफ निप्पल एरियोला था, ये अंदर की तरफ आए तो ये पैरेन्काइमा वाला पार्ट था, लोब्स वगैरह, और बचा हुआ सारा क्या है? stroma. लोब्स को हटा दो तो बचा हुआ सारा पार्ट क्या है? stroma. stroma दो तरह का मैंने बोला, fibrous stroma, fatty stroma. Fibrous stroma क्या बनाता है? सेप्टा। ये ग्रीन कलर की लाइन दिख रही है, ये सारे क्या हैं? सेप्टा हैं। क्या बोलते हैं इनको? सस्पेंसरी लिगामेंट। क्या बोलते हैं इसको? सस्पेंसरी लिगामेंट हमने बोला है इसको। तो सस्पेंसरी लिगामेंट क्या करता है? पेक्टोरल फेशिया से जोड़ के रखता है किसको? mammary gland को और स्किन को, स्किन ऑफ द breast को भी और पूरी breast को एंकर करता है किससे? पेक्टोरल फेशिया से। कौन? सस्पेंसरी लिगामेंट, ठीक है। पूरा नाम क्या है? सस्पेंसरी लिगामेंट ऑफ कूपर। तो बहुत इंपॉर्टेंट बात है, अगर ये सस्पेंसरी लिगामेंट नहीं होता तो breast जो है वो इससे जुड़ी हुई नहीं रहती पेक्टोरल फेशिया से, और जो है वो फिर मतलब वहाँ पे प्रेजेंट ही नहीं होती फिर वो, ठीक है। यही है जिसकी वजह से वो वहाँ पे प्रेजेंट होती है। किसकी वजह से? सस्पेंसरी लिगामेंट ऑफ कूपर की वजह से। अब हम बात करेंगे blood supply of the breast, मतलब blood supply of mammary gland की बात करते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट आता है कि mammary gland is extremely vascular, बहुत ज़्यादा Blood Supply है, बहुत ज़्यादा वस्कुलर होता है mammary gland, ये बात ध्यान रखना। It is supplied by the branches of following artery. कौन कौन सी आर्टरी की ब्रांचेज हैं जो सप्लाई करती है breast को, वो हम देखते हैं। सबसे पहली है इंटरनल थोरेसिक आर्टरी। नंबर टू पे आती है तीन तीन branches, lateral thoracic, superior thoracic और एक्रोमियोथोरेसिक। किसकी ब्रांचेज हैं? एक्सिलरी आर्टरी की। और इंटरनल थोरेसिक किसकी ब्रांच है? सबक्लेवियन आर्टरी की।
उसके अलावा lateral branches of posterior intercostal arteries भी सप्लाई करती हैं breast को। तो कौन कौन सी आर्टरी सप्लाई करती हैं? सबसे पहले आ, हमने जब पढ़ा था सबक्लेवियन आर्टरी है, आर्च ऑफ एओर्टा से सबक्लेवियन आर्टरी निकली, सबक्लेवियन आर्टरी आगे जाके क्या बनाती है? एक्सिलरी आर्टरी, ठीक है। तो सबक्लेवियन आर्टरी मान लो ये है सबक्लेवियन आर्टरी और ये है हमारी उसके बाद वाली एक्सिलरी आर्टरी। तो सबक्लेवियन आर्टरी की कौन सी ब्रांच सप्लाई करती है? एक ब्रांच, कौन सी? Internal thoracic artery. जो एक्सिलरी आर्टरी है उसकी तीन branches, lateral thoracic, superior thoracic and acromiothoracic. तो एक ब्रांच तो सबक्लेवियन आर्टरी की है, कौन सी? इंटरनल थोरेसिक आर्टरी, और तीन ब्रांचेज हैं एक्सिलरी आर्टरी की। हमने पढ़ा था ना अपर लिम्ब की Blood Supply में सारी की सारी ब्रांचेज याद की थी। तो जो एक्सिलरी आर्टरी है उसकी तीन ब्रांचेज सप्लाई करती हैं breast को, कौन कौन सी? Lateral thoracic, superior thoracic and acromiothoracic. उसके अलावा पोस्टीरियर इंटरकोस्टल आर्टरीज की लेटरल ब्रांचेज भी सप्लाई करती हैं breast को। तो एक डायग्राम से समझते हैं इसको। ये देखो, ये, ये Blood Supply का डायग्राम है। ये आ रही है हमारी सब सॉरी एक्सिलरी आर्टरी। तो एक्सिलरी की तीन ब्रांचेज सप्लाई करती है, कौन कौन सी? सुपीरियर थोरेसिक, एक्रोमियोथोरेसिक एंड ये वाली कौन सी? लेटरल थोरेसिक। तो ये तीनों ने सप्लाई किया breast को। उसके अलावा internal thoracic artery, subclavian artery की ब्रांच है ना इंटरनल थोरेसिक आर्टरी, और ये जो इस तरफ से निकल रही है ये क्या है? Branches from the posterior intercostal artery. कौन सी ब्रांचेस? लेटरल ब्रांचेस, लेटरल से आ रही है ना, तो lateral branches of the posterior intercostal artery supply करती है। Perforating branches of internal thoracic artery supply करती है। किसकी ब्रांच है इंटरनल थोरेसिक? सबक्लेवियन की, सबक्लेवियन आर्टरी की ब्रांच है। और तीन ब्रांचेज एक्सिलरी आर्टरी की सप्लाई करती है, कौन कौन सी? Superior thoracic, acromiothoracic and lateral thoracic. तो ये हो गया Blood Supply में आर्टेरियल सप्लाई वाला पार्ट। अब वेनस सप्लाई की बात करेंगे, उससे पहले एक पॉइंट रह गया कि आर्टरीज जो हैं, अब जितनी भी आर्टरी पड़ी ये सारी कन्वर्ज करती हैं breast पे, सारी की सारी breast की तरफ आ रही है। तो they converge on the breast and distributed from the anterior surface. कहाँ से डिस्ट्रीब्यूट हो रही है? मतलब ये समझो, मान लो ये breast है, ठीक है, ये breast है, तो जितनी भी आर्टरीज थी ये सारी ऐसे आगे की तरफ आगे कन्वर्ज करती है और सप्लाई करती है एंटीरियर सरफेस से, distributed from the anterior surface. और पोस्टीरियर सरफेस जो है, पीछे वाला सरफेस, वो रिलेटिवली एवस्कुलर होता है। तो पोस्टीरियर सरफेस जो है वो रिलेटिवली एवस्कुलर ही रहता है, मतलब ज़्यादा Blood Supply एंटीरियर सरफेस को मिलती है, आर्टेरियल सप्लाई। अब बात करें वेंस की, तो वेंस सेम आर्टरीज वाला काम करते हैं, जैसे आर्टरीज आ रही थी वेंस जा रही होंगी। तो पहले क्या करते हैं, पहले सारी की सारी वेंस कन्वर्ज करती हैं टुवर्ड्स द बेस, निप्पल के बेस की तरफ आके सारी की सारी वेंस भी पहले कन्वर्ज करती हैं और एक एनेस्टोमोटिक वेनस सर्कल बनाती है। क्या बनाती हैं? एनेस्टोमोटिक वेनस सर्कल। सारी की सारी वेंस मिलके एक वेनस सर्कल बनाती हैं, जहां से वो वेंस जो हैं वो रन करती हैं सुपरफिशियल और डीप सेट्स में।
कैसे? जितनी भी वेन्स थी, मान लो सारी वेन्स आई, ये आके क्या बनाई, एक एनेस्टोमोटिक वेनस सर्कल बना लिया। अब यहाँ से जो वेनस सर्कल बना, यहाँ से अब कुछ वेन्स सुपरफिशियली चली जाएंगी, कुछ वेन्स डीपली चली जाएंगी। तो दो सेट्स में ये वेन्स अब जाएंगी, कुछ सुपरफिशियली जाएंगी सुपरफिशियल सेट, और कुछ डीप जाएंगी डीप सेट। तो जो सुपरफिशियल वेन्स हैं वो किस किस पार्ट ऑफ breast को ड्रेन करेंगी, मतलब कहाँ वो ड्रेन करेंगी। breast को तो ड्रेन कर लिया, breast को ड्रेन करने के बाद वेनस सर्कल बना लिया, उसके बाद दो हिस्सों में बट गई, सुपरफिशियल और डीप। अब जो सुपरफिशियल वेन्स हैं वो ड्रेन करती हैं कहाँ पे, इंटरनल थोरेसिक वेन में, और superficial veins of the lower part of the neck में। कहाँ पे ड्रेन करती है superficial veins? Mainly internal thoracic vein याद रखना है। जैसे इंटरनल थोरेसिक आर्टरी था, वैसे ही इंटरनल थोरेसिक वेन भी यहाँ पे प्रेजेंट होता है। इंटरनल थोरेसिक वेन में ड्रेन करती है कौन सी? Superficial veins. और डीप वेन्स कहाँ ड्रेन करती हैं? डीप वेन्स ड्रेन करती हैं axillary and posterior intercostal veins में। देखो ना, एक्सिलरी आर्टरी भी थी और पोस्टीरियर इंटरकोस्टल आर्टरीज भी थी, इसी तरह एक्सिलरी वेन भी आएगी और पोस्टीरियर इंटरकोस्टल वेन भी आएगी। तो ऐसे याद रखना है। तीन हमने आर्टरी के सेट पढ़े थे, internal thoracic artery, lateral thoracic, superior thoracic, acromial thoracic, मतलब एक्सिलरी आर्टरी की ब्रांचेस थी तीनों, और एक था हमारे पास पोस्टीरियर इंटरकोस्टल आर्टरीज। तो हमें वेन्स में क्या याद रखना है, वेन्स आगे जाके एक सर्कल बनाती हैं, वेनस सर्कल, वहाँ से दो सेट्स में बट जाती हैं, superficial set and deep set. Superficial set किस में ड्रेन करता है? इंटरनल थोरेसिक वेन में, आर्टरी की जगह वेन लगा दो बस। सुपरफिशियल वेन किस में ड्रेन करती है? इंटरनल थोरेसिक वेन में। और जो डीप वेन्स है वो ड्रेन करती हैं एक्सिलरी वेन में और पोस्टीरियर इंटरकोस्टल वेन्स में। तो आर्टरी की जगह वेन हमें लगाना है, बाकी सब सेम ही है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा Blood Supply वाला पार्ट। अब बात करते हैं nerve supply of the breast की। तो जो breast है, it is supplied by anterior and posterior cutaneous branches of fourth to sixth intercostal nerve. कौन सप्लाई करता है breast को? Fourth intercostal nerve, fifth intercostal nerve and sixth intercostal nerve. तो ये याद रखना है, फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स्थ, तीन इंटरकोस्टल नर्व सप्लाई करती है किसको? breast को। इन इंटरकोस्टल नर्व्स की कौन सी branches? Anterior and lateral cutaneous branches. तो जो fourth to sixth intercostal nerves हैं उनकी जो लेटरल क्यूटेनियस ब्रांचेस हैं और जो एंटीरियर क्यूटेनियस ब्रांचेस हैं वो सप्लाई करती है breast को, ठीक है। मेन क्या याद रखना है कि fourth to sixth intercostal nerve supply करती है। कुछ ना याद आए तो लिख देना branches of the fourth to sixth intercostal nerves. Next point, जो ये नर्व्स हैं ये सेंसरी फाइबर्स लेके जाती है स्किन में, ठीक है। स्किन को तो सेंसरी फाइबर्स सब देती हैं, और जो, जो स्मूथ मसल्स हैं breast की और जो ब्लड वेसल्स हैं breast की, वहाँ पे ऑटोनोमिक फाइबर्स देती हैं। तो जो स्किन थी breast की वहाँ पे सेंसरी फाइबर्स देती हैं, और जो स्मूथ मसल और ब्लड वेसल्स थी breast की वहाँ पे ऑटोनोमिक फाइबर्स ये देती हैं। उसके अलावा जो नर्व्स हैं वो सिक्रीशन ऑफ मिल्क को कंट्रोल नहीं करती, सिक्रीशन ऑफ मिल्क को नर्व्स कंट्रोल नहीं करती। ये बात आपको पता भी होगा, मैं फिर भी बता रहा हूँ कि जो सिक्रीशन ऑफ मिल्क है breast से वो नर्व्स के थ्रू नहीं होता। Secretion is controlled by the prolactin hormone. Prolactin hormone जो है उसकी वजह से सिक्रीशन होता है। और ये प्रोलैक्टिन कहाँ से रिलीज होता है? ये रिलीज होता है pars anterior of the hypophysis cerebri या फिर पिट्यूटरी ग्लैंड। जो पार्स एंटीरियर वाला पार्ट है पिट्यूटरी ग्लैंड का, वहाँ से निकलता है प्रोलैक्टिन, और ये प्रोलैक्टिन के कारण होता है secretion of milk from the mammary gland. तो ये हमने बात की इस वीडियो में, हमने parenchyma पढ़ा, हमने stroma पढ़ा breast का, फिर Blood Supply पढ़ी और उसके बाद Nerve Supply पढ़ी। और अब हम अगले पार्ट में, अगली वीडियो में पढ़ेंगे lymphatic drainage of the breast. तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को शेयर कर देना। Thank you.